नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Sameer Pathshala में। दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक टर्म को जिसका नाम है Pathetic Fallacy. मैं आपको इसकी Meaning, किसने इसको कोइन किया, किसने इसकी परिभाषा दी और क्या Example है इसका, मैं आपको ये सारी चीजें इस वीडियो में देकर समझाऊंगा। सब सबसे पहले देखते हैं दोस्तों इसे किसने कोइन किया है, इन्वेंट किया है। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, ये एक टर्म है। टर्म जो है कोई सिंगल शब्द हो सकता है या फिर इसकी तरह एक फ्रेज हो सकता है। अब टर्म होता क्या है? टर्म होता है जिसकी एक अपनी डेफिनेशन हो। जैसे कि मान लो कोई वर्ड है, राइटर मैंने वर्ड ले लिया, इसका Meaning होता है लेखक, तो ये एक वर्ड है, इसका सिर्फ Meaning है। लेकिन जो टर्म है उसकी पूरी परिभाषा होती है। जैसे Pathetic Fallacy है, इसकी परिभाषा है पूरी, तो टर्म की परिभाषा होती है। I hope term में और वर्ड में आपको मतलब समझ में आ गया होगा। वर्ड का एक Meaning होता है और टर्म की पूरी डेफिनेशन होती है। तो Pathetic Fallacy term जो है उसको किसने कोइन किया है? जॉन रस्किन ने। ये कौन थे? एक ब्रिटिश राइटर थे। तो जो एग्जाम में क्वेश्चन आता है आपका किस तरह से आता है कि Pathetic Fallacy जो है वो किसने कोइन किया है, तो आपका आंसर क्या होगा दोस्तों? जॉन रस्किन होगा। जॉन रस्किन ने इसे डिफाइन किया है इमोशनल फॉल्सनेस, मतलब कि भावनात्मक झूठ। अब Pathetic Fallacy का मैं आपको हिंदी Meaning बता देता हूं दोस्तों। पैथेटिक जो होता है वो होता है दयनीय, मतलब पिटीफुल, और Fallacy का मतलब होता है कोई गलती या फिर भ्रम। अब बात करते हैं दोस्तों इसकी डेफिनेशन की। Pathetic fallacy is a specific type of personification और the attribution of human qualities to non human things. देखिए Pathetic Fallacy जो है वो एक तरह का मानवीकरण अलंकार यानी कि Personification Figure of speech की तरह ही होती है, जिसके अंदर दोस्तों ह्यूमन क्वालिटीज जो होती हैं, मतलब कि जो काम या फिर भावनाएं ह्यूमंस के अंदर पाई जाती हैं, Pathetic Fallacy के अंदर वो चीजें किसके अंदर दिखाई जाती हैं? हमें नॉन ह्यूमन थिंग्स के अंदर दिखाई जाती हैं। मैं आपको इसकी डेफिनेशन दोस्तों हिंदी में दे देता हूं। Pathetic Fallacy इस एक तरह का मानवीकरण अलंकार होता है जिसमें निर्जीव चीजों के अंदर भावनाओं को दिखाया जाता है। जो जिन चीजों के अंदर भावनाएं नहीं होती, Pathetic Fallacy के अंदर हमें भावनाओं को दिखाता है जो सिर्फ इंसान के अंदर होती हैं, या फिर ऐसी क्रियाओं को दिखाया जाता है जो इंसान ही कर सकता है। इसी को हम क्या कहते हैं दोस्तों? Pathetic Fallacy कहते हैं। I hope आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। अगर इसे आपको दोस्तों अच्छे से समझना है तो मैंने Personification Figure of speech पर एक वीडियो बना रखा है, आप इसे अच्छे से समझना चाहते हैं तो आप Personification Figure of speech को भी समझ लीजिए, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो दोस्तों मैं आपको इसे Example से समझा देता हूं।
For example, if a writer mourning the death of a loved one writes that, मतलब कि एक राइटर है वो किसी की डेथ को मॉर्न कर रहा है, उसकी डेथ पर शोक व्यक्त कर रहा है, ठीक है, और वो लिखता है the flowers on the grave dropped in sadness. इसका मतलब है दोस्तों जो फूल हैं कब्र पर वो भी दोस्तों कहाँ हो गए, दुख में डूब गए। जो फ्लावर्स हैं जो कब्र पर वो भी दुख में डूब गए। अब जो फ्लावर्स है दोस्तों, फूल हैं, वो कैसी चीजें हैं, निर्जीव चीजें हैं, किसी के मरने का फूलों पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। अब वो फूल कहाँ पर हैं दोस्तों, ग्रेव पर हैं, किसी की कब्र पर हैं जिसकी डेथ हुई है। अब राइटर ने इसमें Personification या Pathetic Fallacy का इस्तेमाल करते हुए यहाँ पर ये लाइन दी है ड्रॉप्ड इन सैडनेस, मतलब वो फूल जो हैं वो भी दुख में डूब गए। तो ये था दोस्तों Pathetic Fallacy. I hope आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।